Hello friends, welcome to polytechnic Pathshala. हम लोग Applied Mathematics 3rd को आगे बढ़ाते हैं। अभी ये चैप्टर हम लोग फोर्थ पढ़ रहे हैं, फोर्थ चैप्टर पढ़ रहे हैं। फोर्थ चैप्टर में हम क्या पढ़ रहे हैं, फंक्शन ऑफ टू वेरिएबल्स। ठीक है, तो उसमें क्या है, एक्चुअली में हमको हमारे बुक में दिया है फंक्शन ऑफ वन वेरिएबल्स भी दिया है। मेनली हमको पढ़ना, हमारे इस चैप्टर का पढ़ने का उद्देश्य ये है कर्व्स एंड सरफेसेज के बारे में जानना, यानी कि वक्रों एवं सतहों या पृष्ठों के बारे में जानना है कि डिफरेंट डिफरेंट। देखिए ये आप तभी जान सकते हैं किनके माध्यम से, इक्वेशंस के माध्यम से आप जान सकते हैं। इनको किसके माध्यम से आप जान सकते हैं, इक्वेशंस के माध्यम से आप जान सकते हैं। किसके माध्यम से, इक्वेशंस के माध्यम से आप यहाँ पे इनको जान सकते हैं। ठीक है, तो वो बात तो ठीक है, इक्वेशंस के माध्यम से हम लोग जान सकते हैं, लेकिन हमसे बोला जा रहा है सबसे पहले फंक्शन। तो फंक्शन के बारे में आपको क-, पिछले क्लास में भी बताए थे। जैसे फंक्शन ऑफ वन वेरिएबल होगा, जैसे बोलते हैं कि y, आ, y is equal to f x है, एफ ऑफ एक्स, मतलब बोलते हैं कि यहाँ पे y जो है वो क्या है, x का फंक्शन है। इसका मतलब क्या है कि x के, x का आप आ, कोई भी मान लीजिए, उसके लिए एक y का मान मिलता है। ये कभी नहीं होगा कि x1 है और x2 है, दोनों के लिए आपको क्या मिल जाए, एक y मिल जाए, y1 कर लीजिए या y मिल जाए, यानी दो x के लिए एक y मिल जाए तो ऐसा कभी नहीं हो सकता। ठीक है, ऐसा कभी नहीं हो सकता, ऐसा होना नहीं चाहिए। ठीक है, ऐसा कभी नहीं हो सकता। ठीक है, अगर ऐसा हुआ तो फंक्शन नहीं कहलाएगा। देखिए समीकरण तो रहेगा, इक्वेशन तो रहेगा। अब देखिए होता क्या है, ये मतलब कहने का मतलब इक्वेशन समीकरण से हमारा मतलब ये है कि जब इन दो को मिलता, ये दोनों मिलते हैं तो इनमें एक इक्वेशन बनता है, जैसे y square equal to four a x मान लीजिए बन गया। तो कोई जरूरी नहीं है, ये देखिए ये x का आप एक ही मान रखेंगे, y के यहाँ पे दो मान मिलेंगे, है ना। X का आप एक ही मान रखेंगे, y के आपको दो मान मिलेंगे। ठीक है, ये, ये गलती हो गया यहाँ पे, यहाँ पे सही करना है हमको कि मतलब x का आप एक ही मान रखे, y के दो मान मिल गए। जैसे यहाँ पे देखिए अगर हम वन रखते हैं, a भी वन है और x भी वन है, तो मान लीजिए फोर होगा, y square is equal to क्या होगा यहाँ पे फोर होगा। और यहाँ से x का मान आपने क्या रखा है, एक रखा है, मान लीजिए यहाँ पे a है ही नहीं, a का मान वन है पहले से ही, मतलब y square is equal to four x हो गया। X का मान जब आपने एक रखा तो यहाँ से y के मान आपको क्या मिले, प्लस माइनस दो, यानी एक ही x के मान के लिए आपको y के दो मान मिल रहे हैं, तो यहाँ पे फंक्शन नहीं हो सकता। ठीक है, इसका मतलब ये हो गया कि मैपिंग में जब हम जाएँगे तो यहाँ से एक ही x का मान के लिए y के दो मान आ रहे हैं, ऐसे एरो कभी नहीं निकल सकते फंक्शन में, ठीक है। लेकिन समीकरण ये कहा जाएगा, ये तो समीकरण है, समीकरण में कोई दिक्कत नहीं है। तो वही चीजें थोड़ी ध्यान देनी हमको कि समीकरण और इसमें समीकरण और तो हमको समीकरण और उसमें ध्यान देना है आ, फंक्शन में, ठीक है। तो ये हो गया कि ये फंक्शन ऑफ वन वेरिएबल है, जहाँ पे अगर बोला जाए तो x जो है अगर रियल वैल्यूड फंक्शन है तो x एलिमेंट ऑफ r है, y भी एलिमेंट ऑफ r है, मतलब वास्तविक संख्याओं के समुच्चय से सब मिलके बना है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं फंक्शन ऑफ टू वेरिएबल। तो बोलते हैं फंक्शन ऑफ टू वेरिएबल मतलब z is a function of x comma y। इसका मतलब ये हो गया कि आप कोई भी कॉम्बिनेशन लीजिए, जैसे x y का, मान लीजिए x y का कॉम्बिनेशन लेते हैं हम a कॉमा बी, और उसके लिए अगर z का केवल एक ही मान आता है तब तो सही है, ठीक है। और उसी के लिए अगर z का दो मान आ गया तो फंक्शन ऑफ टू वेरिएबल नहीं कहलाएगा। तो हमको हमेशा फंक्शन ऑफ जब टू वेरिएबल रहेगा तो हमको क्या मिलेगा, तीन वेरिएबल में x y z में क्या मिलेगा, एक इक्वेशन मिलेगा। जैसे हम बोल सकते हैं z is equal to under root one minus x square minus y square, ठीक है। तो ये क्या है, एक फंक्शन है, ठीक है। अब कई इक्वेशन, अब यहाँ पे क्या है, z जो है दो वेरिएबल का यहाँ पे फंक्शन है x और y का, ठीक है। तो अब ये फंक्शन क्या रिप्रेजेंट करता है, दो वेरिएबल वाला फंक्शन किसको रिप्रेजेंट करता है, सरफेस, सरफेस को व्यक्त करता है, यानी पृष्ठ को या सतह को, किसी पृष्ठ या सतह को निरूपित करता है, ठीक है, किसी सतह या पृष्ठ को निरूपित करेगा, ठीक है। यहाँ पे ऐसे समझिए, ये आपका x है, y है और ये z है। तो कोई ऐसा, कोई ऐसा आई होप मैं बना पाऊं, कोई ऐसे सतह को ये निरूपित कर रहा होगा, ठीक है, कोई ऐसे सतह को निरूपित कर रहा होगा जो ये तीनों मतलब इस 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 कह लीजिए थ्री डी स्पेस में है, ठीक है। ये थ्री डी होता है हमेशा, ठीक है। थ्री डी अगर नहीं होगा आपका, मतलब थ्री डी वे में आप नहीं देखेंगे तो आपको नहीं दिखेगा सरफेस, ये तो आप जानते हैं। टू डी में आपको क्या मिलेगा, मतलब एक तरह से थ्री डी फिगर हो जाता है ये, ठीक है। लेकिन अब कई सरफेस अलग अलग तरह से होते हैं। अब इनके साथ मतलब ये तीन तीन वेरिएबल में इक्वेशन भी बनते हैं, तो कोई जरूरी नहीं है कि इक्वेशंस आपके जो बनेंगे, अब हर एक इक्वेशन तीन वेरिएबल में हर एक इक्वेशन एक पृष्ठ को, एक पृष्ठ को यानी कि एक सरफेस को रिप्रेजेंट करेगा, निरूपित करेगा, लेकिन कोई जरूरी नहीं है कि वो फंक्शन ही हो। तो ये थोड़ा सा हम आपको बताना चाह रहे थे क्योंकि आपकी किताबों में लिख देगा कि फंक्शन, लेकिन एक्चुअली में वो फंक्शन है कि नहीं वो ये डिसाइड करता है कि x और y का कोई भी कॉम्बिनेशन ले। अगर मान लीजिए यहीं पे ये हो जाता z square is equal to one minus x square minus y square, इस केस में क्या होता है, x y का कोई भी एक मान लेते, आप एक मान लेते Z का दो मान आता है, क्योंकि जब आप स्क्वायर रूट यहाँ पर आप लेने जाएंगे तो वो प्लस माइनस हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं, प्लस माइनस हो जाएगा कि नहीं। तो इस तरह से एक ही मान के लिए z के दो मान मिल गए, एक प्लस में एक माइनस में, तो ये फंक्शन नहीं हुआ। लेकिन जब हमने यहाँ से साइन हटा दिया और कहा कि केवल पॉजिटिव साइन ही लेंगे, तब ये फंक्शन हो गया, लेकिन इस केस में फंक्शन नहीं है। ऐसे हमको इक्वेशन देखने को मिलेंगे, इक्वेशन हमको ऐसे देखने को मिलेंगे, लेकिन वो फंक्शन तो नहीं है, लेकिन हाँ कुछ स्पेशल केस के वो सरफेसेज यानी पृष्ठों को निरूपित करते हैं, तो उन्हीं को हमको देखना है एक्चुअली में, ठीक है। तो आगे आपके भले ही आपके बुक में सिलेबस में लिखा है फंक्शन ऑफ टू वेरिएबल, लेकिन कहीं पे फंक्शन की बात किया ही नहीं जाएगा। जो भी कुछ पढ़ाया जा रहा है ज़्यादातर चीज़ों में हमने देखा है अभी तक, जो भी हमने इक्वेशन देखा उनमें भी वो सब क्या थे, इक्वेशन थे बेसिकली, वो फंक्शंस नहीं थे, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा, इस चीज़ को अपने माइंड में, बैक ऑफ द माइंड रखिएगा ध्यान से, ठीक है। तो अब बात करते हैं हम लोग, अब बात करते हैं आ, कुछ इक्वेशंस की या कुछ इक्वेशंस की यानी समीकरणों की, इक्वेशंस ऑफ थ्री वेरिएबल्स, तीन वेरिएबल्स के इक्वेशंस की बात करते हैं, ठीक है। या फिर हम बोलेंगे इनको ही इक्वेशन ऑफ सरफेसेज, यानी पृष्ठों के समीकरणों के बारे में बात करेंगे, ठीक है, पृष्ठों के समीकरणों के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहला सबसे बेसिक पृष्ठ क्या होता है, एक समतल होता है, एक प्लेन। तो प्लेन आपने पढ़ा होगा पिछले क्लास में, ठीक है, पीछे आपने पढ़ा होगा, आई होप कि आपने पढ़ा हो, ठीक है। तो प्लेन की बात करते हैं हम लोग सबसे पहले, किसकी बात करते हैं हम लोग, प्लेन की, ठीक है। तो एक प्लेन का इक्वेशन, एक समतल का इक्वेशन कैसे लिखा जाता है, A X plus B Y plus C Z plus D is equal to zero, जहां पर तो ये क्या है, एक एक समतल यानी कि प्लेन को निरूपित, निरूपित का मतलब होता है रिप्रेजेंट, निरूपित करता है, जिसकी दिक् को जाएं, ठीक है। अब ये क्या होती हैं, डायरेक्शन कोसाइंस। अगर आप पढ़े हैं तो ठीक है, आप इंटर में भी पढ़ेंगे, इंटरमीडिएट में भी पढ़े होंगे, diploma में भी पढ़े होंगे। अगर नहीं पता तो एक बार आप जाके देख सकते हैं। डायरेक्शन कोसाइंस A comma B comma C है, ठीक है। तो ये हो गया आपका एक समतल। एक समतल का समीकरण एक तरह से और भी लिखा जाता है, x upon A plus Y upon B plus Z upon is equal to one. ये कैसा है? ये भी एक क्या है, समतल यानी कि प्लेन है। तो देखिए एक सतह ही तो है ये, लेकिन प्लेन सतह है, प्लेन सरफेस है, है ना, एक पृष्ठ ही है लेकिन प्लेन पृष्ठ है, समतल पृष्ठ है, ठीक है। तो ये ऐसा एक समतल को निरूपित करते हैं, निरूपित करता है तथा यहाँ पर क्या स्पेसिफिकेशन है कि ये समतल ऐसा समतल होगा जो x, y और z पर क्या करेगा, x, y तथा यह समतल, ये समीकरण, ठीक है ना, ये वाला समतल x, y तथा z अक्षों पर a comma b comma c क्रमशः कह सकते हैं अंतःखंड काटता है। अगर इसको फिगर से हम बना के दिखाएं आपको, अगर इसको फिगर से हम बना के दिखाएं तो मैंने बोला ये मेरा एक्स एक्सिस है, मेरा वाई एक्सिस है, जेड एक्सिस है, तो ये कोई सतह समतल है, ठीक है। ये कोई प्लेन आपको दिख रहा है, प्लेन है, एक समतल है जो एक्स एक्सिस पर यहाँ पे देखिए ये ए अंतःखंड काट रहा है, ये ए हमारा, वाई पर बी अंतःखंड है, मतलब यहाँ से यहाँ तक दूरी बी है और यहाँ से यहाँ तक ये सी है। तो इसके निर्देशांक क्या हो जाएंगे, a comma zero comma zero, और इसके निर्देशांक क्या हो जाएंगे, zero comma B comma zero, और इसके क्या हो जाएंगे, zero comma zero comma c. क्यों? क्योंकि आपको पता है पहला एक्स अक्ष पर है, पहला एक्स कोऑर्डिनेट है, दूसरा वाई कोऑर्डिनेट है, तीसरा क्या है, जेड कोऑर्डिनेट है। तो अगर एक्स अक्ष पर ही आएंगे तो वहां पे वाई और जेड क्या हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से ये समतल का ये वाला समतल, तो ये भी क्या है, एक सरफेस ही तो है, ये भी एक पृष्ठ ही है, पूरा पृष्ठ को निरूपित कर रहा है, पूरा पृष्ठ, ठीक है। उसके बाद आता है समतल के बाद, समतल के बाद हमारा क्या आता है उसको देखते हैं हम लोग। तो समतल के बाद आपका आता है, हम लोग बात करेंगे स्फीयर की, ठीक है। किसकी बात करेंगे, स्फीयर की बात करेंगे, ठीक है।
बात हम लोग किसकी करेंगे, स्फीयर की यानी गोले की। इसके बाद आता है जो भी पॉइंट हो, तीसरा, तीसरा लेते हैं, ठीक है, कि x square plus y square plus z square is equal to R square. ये क्या है, एक गोले यानी कि स्फीयर को निरूपित करता है। यानी इस, इस इक्वेशन से मतलब क्या है, एक गोला है, ठीक है। इसका केंद्र क्या है, सेंटर क्या है, तो वो होगा zero comma zero comma zero. इस इक्वेशन के लिए स्पेशली इसके लिए जो केंद्र होगा क्या होगा, zero comma zero comma zero, क्योंकि एक्स के साथ भी कुछ नहीं है, वाई के साथ भी कुछ नहीं है, जेड के साथ भी कुछ नहीं है। और आर गोले की त्रिज्या है, क्या है, गोले की त्रिज्या यानी रेडियस ऑफ द स्फीयर, क्या है, गोले का रेडियस है। तो इस समय ऐसा समीकरण अगर आपको कहीं दिख रहा है, ठीक है, तो वहां से ये क्या, वहां पर ये क्या क्या रिप्रेजेंट कर रहा होगा, स्फीयर को रिप्रेजेंट कर रहा होगा, ठीक है। अगर आपको ऐसा समीकरण कहीं दिखता है तो आप समझ लीजिए वो क्या होगा, स्फीयर होगा, ठीक है। एकदम ऐसा होना चाहिए। देखिए x के कम गुणांक भी कुछ नहीं होने चाहिए, x y और z तीनों के गुणांक समान होने चाहिए एक तरह से कह लीजिए, या एक एक होने चाहिए, समान क्या एक एक होने चाहिए, मतलब इनका गुणांक एक होना चाहिए, ठीक है। और जो भी है राइट हैंड साइड में, तो इस तरह से आप इस यहाँ से आप क्या निकाल सकते हैं कि ये एक स्फीयर है, गोला है, गोला तो आप समझ ही रहे होंगे, गोले का सरफेस है कहने का मतलब, ठीक है, गोले के सतह को निरूपित करता है, गोले के पृष्ठ को, एक्चुअली में पूरा गोला नहीं, क्योंकि फंक्शन ऑफ जो थ्री वेरिएबल्स होते हैं, three function of three variables का मतलब हो गया अब उसमें चार जो है आपके वेरिएबल आ जाएंगे। और समीकरण अगर आप लिखेंगे तो उसमें आपको क्या दिखेंगे, चार चार जो है आपको वेरिएबल दिखेंगे, ठीक है। तो वहां पे एक्स वाई जेड एक और आ जाएगा, ठीक है। फिर वहां पे जो आपका वो रिप्रेजेंट करता है वो एक तरह से आयतन को, पूरा आयतन को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। लेकिन वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, अभी यही कॉम्प्लिकेटेड हो जा रहा है, ठीक है। तो इसीलिए फंक्शन ऑफ टू वेरिएबल्स तक हम लोग रुके रहेंगे, ठीक है। हालांकि आप बोल सकते हैं थ्री वेरिएबल्स, लेकिन उसको माइंड से परसीव करना, कंसीव करना बहुत मुश्किल है। इसको ही अभी आप कुछ कुछ ऐसे देखेंगे अभी क्वेश्चन जिनको आप माइंड से सोच पाना आपके लिए थोड़ा मुश्किल रहेगा, ठीक है।
तीसरे के बाद अब चौथे इक्वेशन पर आते हैं। तो चौथा इक्वेशन भी स्फीयर का लेते हैं, लेकिन अलग फॉर्म का लेते हैं। आ, जैसे कि अगर हम लिख रहे हैं x माइनस ए का whole square plus y minus b का whole square plus z minus c का whole square is equal to r square. इसका मतलब ये भी क्या करता है, एक गोले के पृष्ठ को रिप्रेजेंट करता है, गोले के पृष्ठ यानी सरफेस ऑफ स्फीयर को निरूपित यानी रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। अब आप अपने बुक में देखिएगा सब चीज लिखा हुआ है, हम बस समझाते हुए जाएंगे, अब पूरा ये लिखेंगे नहीं, ठीक है, ज्यादा टाइम लग रहा है। तो इसका जो केंद्र होगा, यहाँ पे सेंटर जो होगा, यहाँ पे केंद्र जो होगा, ठीक है, यहाँ पे सेंटर जो होगा इस गोले के लिए वो क्या होगा, A comma B comma C होगा, ठीक है। यहाँ से ये सेंटर ले लेंगे और रेडियस जो हो जाएगा यानी कि त्रिज्या जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, आर हो जाएगा, ठीक है। देखिए क्योंकि मैथमेटिक्स आप बिना बुक के सॉल्व कर नहीं सकते, तो आप बुक तो लिए ही होंगे, तो आपके बुक में लिखा होगा, ठीक है। अब क्या उसमें सुधार करना, ये सुधार हमने पहले ही आपको बता दिया, इस चीज को ध्यान रखिएगा, ठीक है। आप अपने बुक में पढ़िएगा और फिर देखिएगा हमारे वीडियो के माध्यम से हम क्या बोल रहे हैं, ठीक है, और उसमें क्या दिया गया है, ठीक है, सुधार करिएगा। और आप चाहे तो और श्योरिटी के लिए आप गूगल पे सर्च भी कर सकते हैं, आप खुद ही देख लीजिएगा, ठीक है। अब बात करते हैं गोले का एक और फॉर्म होता है, गोले का स्फीयर का, स्फीयर के सरफेस का एक और फॉर्म होता है, एक और फॉर्म लिख, लिखा जा सकता है, ठीक है। ए, एक और फॉर्म क्या होता है, स्फीयर का ही बात कर रहे हैं यानी गोले की ही बात कर रहे हैं, ठीक है, गोला, ठीक है। इसका एक और फॉर्म होगा क्या कि x square plus y square plus z square plus two u x plus two v y plus two w z is equal to, और प्लस सी होना चाहिए, हाँ क्या ले लें, प्लस कुछ ले लें, जहाँ पे एक्स वाई जेड वेरिएबल है ये ध्यान रखेंगे, और डी ले लेते हैं हम लोग, plus d is equal to zero. तब यहाँ पे ये सर्कल जैसा है, सर्कल वाला सोच के देखिए, तो यहाँ पे जो सेंटर होगा वो क्या हो जाएगा आपका, माइनस यू, जो सेंटर हो जाएगा यानी केंद्र, सेंटर अर्थात की केंद्र, क्या चीज, जो आपका केंद्र है, सेंटर है, जो केंद्र है वो माइनस यू माइनस वी और माइनस डब्ल्यू हो जाएगा। सर, सर, उसके सर्कल जैसा सोचिएगा, ठीक है। और इसका जो रेडियस हो जाएगा यानी त्रिज्या जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, इसका रेडियस यानी कि त्रिज्या हो जाएगा, वो हो जाएगा अंडर रूट में u square plus v square plus w square minus d. ठीक है, वही चीज है, पूर्ण वर्ग बनाएंगे आप तो ये आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो ये है कुछ गोला, गोला हो गया। अब इसके बाद हम आते हैं स्फीयर के बाद आते हैं हम लोग कोन पर। ठीक है, अब किस पर आते हैं हम लोग, कोन पर आते हैं। अच्छा, एक और गोले का आता है, एक और गोला आता है, आप लोग पढ़े होंगे शायद। एक और गोले का समीकरण हम लोग देख लेते हैं, वो होता है आपका x माइनस अल्फा, ठीक है, या x माइनस एक्स वन वाला ले लेते हैं। ठीक है, x minus x one, x minus x two plus y minus y one, y minus y two, ये भी गोले का ही है, plus z minus z one और z minus z two is equal to zero. ठीक है, ये इक्वेशन किसको रिप्रेजेंट करता है एक्चुअली में, ये जो है उस गोले को, स्फीयर को रिप्रेजेंट करता है जिसका मतलब एक, ये तो देखिए ये तो गोला है नहीं, ठीक है, आप इसको थोड़ा सा आप समझ पाए क्योंकि बोर्ड पे तो हम स्फीयर बना नहीं सकते। ठीक है, तो अगर इसका जो है डायामीटर का, डायामीटर कोई डायामीटर है, ठीक है, डायामीटर तो अंदर से होगा, ऊपर से हो तो होगा, होता नहीं है, ठीक है, आपको पता है डायमीटर अंदर से होगा, जो सेंटर से होके जाएगा। तो अगर उसके सिरे, जैसे इसके निर्देशांक x one y one z one और इसका एक्स टू वाई टू और जेड टू हो, तो इसका मतलब ये व्यास के अगर सिरे ये हैं तो ये इक्वेशन बनता है गोले का, स्फीयर का। तो ये भी क्या कर रहा है, स्फीयर के एक सरफेस को रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है, तो गोले तक हमने आ, मतलब सबसे पहले हमने क्या देखा, पीछे से एक बार मतलब अगर आपसे रिवाइज करवाएं आपको, तो सबसे पहले हमने क्या देखा, सबसे पहले हमने देखा पृष्ठ में आ, जो है, क्योंकि पृष्ठ किसी ऐसे इक्वेशन से व्यक्त किया जाता है जिसमें तीन वेरिएबल हो, यानी एक्स वाई जेड मेनली। ठीक है, जो हमारे फंडामेंटली हम जो मानते हैं वो एक्स वाई जेड होता है। तो किसी पृष्ठ को यानी सरफेस को हम तीन वेरिएबल के समीकरण द्वारा व्यक्त कर सकते हैं। अब उसमें हमने देखा समीकरणों में सबसे पहले किसको, समतल को देखा, समतल को कैसे समीकरण से व्यक्त कर सकते हैं, ठीक है, और इसी तरह से हमने देखा स्फीयर, ठीक है, यानी गोला। अब इसके बाद देखते हैं हम लोग कोन का सरफेस। ठीक है, शंकु का सरफेस कैसे रिप्रेजेंट किया जा सकता है, तो शंकु का सरफेस रिप्रेजेंट करने का एक ये है इक्वेशन। किसकी बात कर रहे हैं हम लोग, शंकु यानी कि कोन। ठीक है, तो कोन का सरफेस रिप्रेजेंट करने का क्या है, तो ये कुछ ही ऐसा है कि हाँ A X square plus B Y square plus C Z square two H X F G H लिखे, क्या लिखें देख लेते हैं, क्योंकि आपकी किताब में जो दिया होगा वो आप इसी से चलेंगे। तो एच और जी और एफ लेंगे, ठीक है, एच और जी और एफ लेंगे, तो एच एक्स वाई होगा यहाँ पे plus two G Y Z plus two F Z X या X Z is equal to zero. ये क्या करता है, एक शंकु को निरूपित करता है, ठीक है। ऐसा समीकरण आपको मिले तो समझ लीजिए ये शंकु के सरफेस को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। और ये शंकु कैसा भी हो सकता है, ठीक है। देखिए दो शंकु दो तरह से मतलब होते हैं, एक राइट सर्कुलर कोन होता है, लंब वृत्ति शंकु, आप लोग हिंदी में नाम सुनेंगे लंब वृत्ति बोला जाता है, लंब वृत्तीय शंकु। वृत्ति का मतलब है इसका बेस सर्कुलर है, और लंब का मतलब इसका जो वर्टेक्स से जो ये मिलाने वाला सेंटर से लाइन है वो क्या है, जो बेस है उस पर क्या है, परपेंडिकुलर है, यानी बेस के सर्कल पर एकदम लंबवत है। एक शंकु ऐसा भी हो सकता है। अब यहाँ पे सोचिए जो सेंटर से मिलाने वाला क्या ये 90 डिग्री एंगल बना रहा है, नहीं ना, तो ये शंकु नॉर्मल ये हो सकता है, मे बी ये भी हो सकता है भी, मतलब एक मतलब एक स्पेशल केस नहीं है ये समीकरण, एक जनरल केस है, ठीक है। अब लंब वृत्ति शंकु क्या होता है, जब ये 90 डिग्री का एंगल बना रहा हो, ठीक है, तो इसको हम लोग लंब वृत्ति शंकु बोलते हैं। लेकिन इसका जो शीर्ष होगा, बोला जा रहा है इस इक्वेशन में, जो इसका शीर्ष होता है यही आपका क्या है, शीर्ष है। लंब वृत्ति शंकु इंग्लिश में बोलते हैं राइट सर्कुलर कोन, राइट सर्कुलर कोन, ठीक है। अब जो है <clears throat> इसका जो शीर्ष होगा, जो शीर्ष जो जहां पे रहता है ये शीर्ष, वो कहां पर होता है, zero comma zero comma zero पर, zero comma zero comma zero पर, यानी तीनों जीरो, एक्स और एक्स भी जीरो, वाई भी जीरो, जेड भी जीरो, ठीक है। तो इसका जो शीर्ष होगा, शीर्ष ये होता है, वर्टेक्स ये होता है, वो zero comma zero comma zero पर होगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, इसके बाद देखते हैं एक और शंकु का इक्वेशन। अभी शंकु ही है, ठीक है, यानी कोन ही है, कोन यानी कि शंकु ही चल रहा है, लेकिन इस बार हो गया लंब वृत्ति, राइट सर्कुलर, यानी लंब वृत्ति हो गई, ठीक है, जो कि अभी हमने फिगर बनाया, उसकी बात करते हैं। तो इसका जो इक्वेशन होता है कुछ इस तरह से होता है, <clears throat> X square plus y square is equal to x square plus y square is equal to z square z square tan square alpha. अब ये क्या होता है, तो इसका भी वही चीज शीर्ष जो होगा, यानी कि जो आपका शीर्ष जो होगा, यानी कि वर्टेक्स जो होगा, शीर्ष को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, वर्टेक्स। वर्टेक्स जो होगा वो zero comma zero comma zero पर होगा। और जो ये अल्फा है ना, ये क्या है, ये एंगल है, इसको बोलते हैं सेमी वर्टेक्स एंगल, ठीक है, अर्ध शीर्ष कोण, अर्ध शीर्ष कोण इंग्लिश में बोलते हैं सेमी वर्टेक्स एंगल अल्फा, ठीक है, आधा वाला एंगल है, ठीक है, दिख रहा है ना ऊपर फिगर में, आधा वाला एंगल है, ठीक है। और इसमें ये ध्यान देना, इस जिसके साथ होगा वो उसका अक्ष होगा। अक्ष होने का मतलब ये है, यहीं पे फिगर में बना देते हैं, ये कुछ ऐसा होगा, ये जो होगा ना ये ऐसे होगा। यहाँ पे फिगर देखिए, छोटा सा फिगर बना रहे हैं, ये आपका एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये जेड एक्सिस है, ठीक है। और हम कह रहे हैं कि जो होगा वो कुछ ऐसा होगा, जो आपका कोण होगा कुछ ऐसा होगा, यानी ये हो गया शीर्ष उसका zero comma zero comma zero, ठीक है। अब ये किसको निरूपित कर रहा है, ये जो पूरा सतह है, ये वाला जो ऊपर से जो ऊपर ऊपर सतह, ये समीकरण किसको निरूपित कर रहा है, समझिए बात को। समीकरण निरूपित करने का मतलब एक्स वाई जेड के मान कौन से मान लेंगे जो इस समीकरण को संतुष्ट कराएंगे, तो वो मान लेंगे जो इसके सतह पर है। इसके सतह पर कोई भी पॉइंट लीजिए, उस पॉइंट के एक्स वाई जेड पर प्रोजेक्शन लीजिए, प्रोजेक्शन लेंगे तो आपको पता चल जाएगा एक्स क्या है, वाई क्या है, जेड क्या है। अब उन मानों को रखिए इस समीकरण में, आपको संतुष्ट कराएंगे। जहां पे ये अल्फा क्या है, अल्फा ही है सेमी वर्टेक्स, ठीक है, तो कुछ ऐसा है, ठीक है। तो हमेशा ये इक्वेशन पढ़ते समय माइंड में रहना चाहिए, ये कोण वगैरह निरूपित कर रहा है, लेकिन कोण का कौन सा हिस्सा, तो आपको पता होना चाहिए उसका सरफेस वाला ऊपरी हिस्सा, जो सतह वाला हिस्सा है, ठीक है। जैसे गोले का भी जो हम लोग देख रहे थे, वो गोला का अंदर का कोई पॉइंट नहीं उसको सेटिस्फाई करेगा उस इक्वेशन को। मतलब जो आपने स्फीयर लिया था उसके अंदर अगर आप कोई पॉइंट ले लिए और एक्स वाई जेड उसका निकाल लिए, ठीक है, कोई भी पॉइंट अगर आपको थ्री डी में दे दिया जाए और एक्सिस भी हो तो आप निकाल सकते हैं कि नहीं। जैसे सिंपल में टू डी में आप कैसे निकालते हैं, जैसे यहाँ पे टू डी लिखा हुआ है, यहाँ पे एक्स एक्सिस है आपका, वाई एक्सिस है, कोई पॉइंट है तो आप क्या करते हैं, इस पर प्रोजेक्शन डालते हैं और ये डिस्टेंस बोलते हैं कि क्या है, एक्स है, इस पर प्रोजेक्शन डालते हैं और ये डिस्टेंस बोलते हैं कि वाई है। उसी तरह से आप थ्री डी में भी तीनों पर डाल सकते हैं, तीनों पर प्रोजेक्शन, ठीक है।
यहाँ पे बोर्ड पे हम नहीं दिखा सकते, लेकिन आप समझ, समझेंगे, कोशिश करेंगे तो जरूर समझ जाएंगे। तो जो प्रोजेक्शन आप डाल रहे हैं तो एक्स वाई जेड के मान मिलेंगे, ठीक है। तो गोला का मतलब जो समीकरण जो है उसको संतुष्ट करेगा ऐसा पॉइंट जो कि गोले के सरफेस पर हो। अगर आप उसके अंदर का कोई पॉइंट ले लिया और उसके एक्स वाई जेड निकाल लिया और उसमें रखेंगे तो बिल्कुल भी संतुष्ट नहीं करेगा, क्योंकि तीन वेरिएबल में, तीन चरों में जो समीकरण होता है वो किसको रिप्रेजेंट करता है, किसको निरूपित करता है, एक पृष्ठ को बताता है। अगर चार वेरिएबल में हो तो होंगे कि पूरा वॉल्यूम ही रिप्रेजेंट होता है, पूरा आयतन को ही रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। चलिए एक सेकेंड, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कुछ और। अब आगे हैं, इनको बोलते हैं सांकवज, ठीक है, सांकवज बोलते हैं। सांकव आप लोग पढ़े होंगे, सांकव और सांकवज में अंतर है, सांकवज ऐसे लिखा जाएगा, ज्यादा सही रहेगा, ठीक है। सांकव आप लोग पढ़े हैं, जो आपके दीर्घवृत्त, परवलय, अतिपरवलय होते हैं, यानी कि इलिप्स, पैराबोला और हाइपरबोला जो होते हैं वो सांकव कहलाते हैं, ठीक है। वो कोनिक सेक्शन उनको बोला जाता है। क्या होते हैं? कोनिक सेक्शन, यानी एक कोण लेते हैं, अर्थात कि एक क्या बोलते हैं, शंकु लेते हैं और उसको जगह जगह से जब किसी प्लेन से काटते हैं, किसी सतह से, तो आपको क्या मिलता है? कर्व मिलता है। आप हमेशा ध्यान दीजिएगा, कोई सरफेस होगा, किसी भी सरफेस को जब आप किसी प्लेन से काटते हैं, किसी प्लेन सरफेस से, तो आपको हमेशा एक कर्व मिलता है। तो उसी तरह से कोनिक जो कोनिक जो सरफेस होता है उसको किसी प्लेन सरफेस से काटते हैं तो आपको क्या मिलते हैं? अलग अलग के कर्व मिलते हैं। जैसे दीर्घवृत्त आपको मिलता है, ठीक है, सर्कल भी उसी से मिलता है, क्योंकि दीर्घवृत्त भी क्या है, एक सर्कल का एक बिगड़ा हुआ रूप है कह लीजिए, या दीर्घवृत्त जनरल है। सर्कल क्या हो जाता है, जब वही ए और बी दोनों बराबर हो जाते हैं दीर्घवृत्त के समीकरण में, तो क्या हो जाता है, वो सर्कल बन जाता है, यानी कि वृत्त बन जाता है। यानी ये सभी क्या है, कोनिक सेक्शंस है, ठीक है, इनको बोलेंगे हम क्या, कोनिक सेक्शंस है। वृत्त भी, दीर्घवृत्त भी, परवलय भी, अति परवलय भी, क्योंकि कोनिक पे अगर किसी सेक्शन करते हैं यानी काटते हैं जब आप सेक्शन वाइज किसी सतह से, तो आपको क्या मिलते हैं, ये समीकरण मिलते हैं, ठीक है, कर्व मिलते हैं। लेकिन आगे बात कर रहे हैं हम लोग, जब आयतन कोई चीज होगा और उसको सरफेस से काटेंगे तो आपको सरफेस मिलेगा, ठीक है, कुछ अलग ऐसा टाइप का है, ठीक है। तो सांकवज कोनिकॉइड्स हम लोग देखने जा रहे हैं, कोनिकॉइड्स कुछ समीकरण देखने जा रहे हैं, यानी कि ये क्या रूप निरूपित करेंगे, सतहों को, ये वक्रों को निरूपित करते हैं, ये वक्रों यानी कर्वों, कर्व्स को निरूपित करते हैं, सतहों यानी सरफेसेज को निरूपित करेंगे, या पृष्ठों को आपको आपकी किताब में पृष्ठ भी लिखा हो सकता है। तो सबसे पहला जो होता है वो दीर्घवृत्त वाला होता है, दीर्घवृत्तज बोलते हैं उसको, इलिप्सॉइड बोलते हैं, इलिप्सॉइड, इलिप्सॉइड, ठीक है, क्या बोलते हैं, इलिप्सॉइड। अब इलिप्सॉइड का समीकरण क्या होता है, इसका समीकरण होता है x square upon A square plus Y square upon B square plus Z square upon C square is equal to one. ये आपका इलिप्सॉइड होता है। इलिप्सॉइड ऐसे है, स्फीयर को आप समझिए दबा दे रहे हैं, ठीक है, या कह लीजिए स्फीयर जो होगा, स्फीयर यानी गोला, ध्यान से समझिएगा, स्फीयर गोला कुछ ऐसा होगा, ठीक है, कुछ ऐसा होगा, ठीक है, ऐसा कुछ होगा, यानी इसका जो सेंटर है, ये समझ लीजिए एक्सिस सेंटर पर है, तो सेंटर पर है तो सेंटर क्या हो गया, zero comma zero comma zero हो गया, है ना। तो इसका भी हम बोलते हैं कि जो केंद्र है यानी सेंटर जो है, चाहे टी आर ई बोलिए चाहे टी ई आर बोलिए, दोनों मीनिंग सेम ही है मीनिंग, इसका zero comma zero comma zero है। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, सब जो है त्रिज्या के बराबर यानी ए ए ए या आर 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 के बराबर होगा। लेकिन जब इसी को आप डिफॉर्म रूप दे देते हैं, मतलब इसका एक्स पर जो है बढ़ जाए, ए हो जाए मतलब बढ़ जाए, बी पर भी बढ़ या घट जाए, सी पर भी बढ़ या घट जाए, मतलब बराबर न रहे, ए बी सी अलग अलग मान हो जाए, तो फिर क्या हो जाएगा, यही क्या बन जाता है, इलिप्सॉइड बन जाता है, ठीक है। तो ये पूरा सरफेस क्या है, इलिप्सॉइड वाला पूरा सरफेस रिप्रेजेंट करेगा ये समीकरण, ठीक है। तो ये होता है इलिप्सॉइड। उसके बाद आता है इलिप्सॉइड, इलिप्सॉइड यानी दीर्घवृत्तज के बाद आता है, दीर्घवृत्तज के बाद आता है समीकरण आपका एक पृष्ठीय अतिपरवलय। क्या आता है, एक पृष्ठीय अतिपरवलयज बोलते हैं, one sheet hyperbola, one sheet hyperbola, ठीक है, वन सीट हाइपरबोला। तो वन सीट हाइपरबोला में क्या होता है, X square by A square plus Y square by B square, और ये हो जाता है minus Z square by C. यहाँ पे देखिए एक और चीज बताया जाएगा कि जो यहाँ पे काटेगा, ये देखिए इधर भी काटता है और एक्स एक्सिस पर नेगेटिव में ही काटता है। तो जो एक्स एक्सिस पर इसके कटान बिंदु होते हैं वो क्या होते हैं, ए कॉमा जीरो कॉमा जीरो और minus A comma zero comma zero भी होगा, क्योंकि आप देखिए थ्री डी फिगर है, ये पीछे भी जाएगा, ये पूरा है, ठीक है। तो जो अगर आपसे आपसे एक्स एक्सिस यहाँ से निकल रहा है सेंटर से, तो पीछे भी तो होगा उसका हिस्सा, तो पीछे भी जो काटेगा नेगेटिव एक्स एक्सिस पर वो क्या होगा, माइनस। इसी तरह से वाई वाले पर क्या होगा, वाई वाले पर होगा जीरो बी, और जो वाई एक्स को काटता है जीरो बी जीरो, ठीक है, और साथ ही साथ जीरो माइनस बी जीरो, और सी जेड अक्ष पर क्या होगा, जीरो जीरो सी, और एक और पॉइंट होगा जेड अक्ष को जो काट रहा होगा ये, ये सरफेस जिस पॉइंट पे काट रहा होगा जीरो जीरो माइनस सी, ठीक है, तो जेड अक्ष पर वो काट रहा होगा। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे दो ही अक्ष पर काटता है, तीसरा अक्ष पर काटता ही नहीं है, तो इसीलिए बोलते हैं इसको काल्पनिक अक्ष पर काटता है, ठीक है, काल्पनिक अक्ष पर काटता है, ठीक है, काल्पनिक यानी कि बोलते हैं इमेजिनरी, ठीक है। तो ये हो गया वन सीट हाइपरबोला। सेम वही चीजें हैं कि ए और बी जो होगा क्या होगा, इसके केंद्र होंगे zero comma zero comma zero, आपके बुक में लिखा होगा, आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। और जो है इसके जो काटना कटान बिंदु है वो क्या है, एक्स अक्ष पर ए जीरो जीरो होगा, minus A zero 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 होगा, वाई अक्ष पर क्या होगा, जीरो बी जीरो होगा और जीरो माइनस बी जीरो, यानी दो पॉइंट होंगे। और जेड अक्ष पर काल्पनिक बिंदुओं पर काटता है, ठीक है, यहाँ पे क्योंकि जेड अक्ष पर एक्चुअली में काटता ही नहीं है, ठीक है, इसलिए बोला जाता है काल्पनिक अक्ष। अगर काटता नहीं है तो उसके लंबवत दिशा में जरूर काटता है। देखिए जो आपका जो होता है रियल एक्सिस जो होता है, ये रियल एक्सिस है, रियल एक्सिस है, रियल एक्सिस के परपेंडिकुलर जो होता है इमेजिनरी एक्सिस होता है, यानी काल्पनिक। देखिए काल्पनिक नाम का कोई चीज है नहीं, ठीक है, एक्चुअली में, क्योंकि हमको ये पचता नहीं था शुरू में जब नंबर बनाए गए थे इमेजिनरी नंबर जिनको हम आज कहते हैं या तब भी कहते हैं, क्योंकि हमको पच नहीं रहा था इसलिए हमने नाम दे दिया इमेजिनरी नंबर। लेकिन इमेजिनरी नंबर नाम का कोई चीज नहीं होता है, ठीक है। क्या होता है रियल नंबर, ये क्या है मतलब एक्चुअली में इमेजिनरी कहते हैं लेकिन वो इमेजिनरी नहीं है, क्योंकि नेचर को समझने में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल यही प्ले करते हैं। तो इमेजिनरी नंबर्स आर नॉट, मुझे तो नहीं लगता है कि कैसे कि ये इमेजिनरी है, एक्चुअली में यही रियल है, ठीक है। ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं पूरे यूनिवर्स को समझने में, ठीक है। और आपके जो है जो कंप्यूटर्स वगैरह में इमेजिनरी नंबर का बहुत ही ज़्यादा यूज होता है, तो आप कैसे कह सकते हैं इमेजिनरी है जब आप कंप्यूटर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो, ठीक है। तो लेकिन कहा जाता है, ठीक है। तो वो 90 डिग्री पर काटेगा, काल्पनिक अक्ष पर काटता है, यानी वही 90 डिग्री। आप उस जेड अक्ष के 90 अंश पर अगर अक्ष बना देंगे तो जेड अक्ष के लिए वो क्या हो जाएगा, काल्पनिक अक्ष वो मिल जाएगा और उस पर जरूर जाके काटता है, ठीक है, कोई पॉइंट पे। तो इसीलिए बोलते हैं काल्पनिक अक्ष पर काटता है। इसी तरह से वन सीट हाइपरबोला के बाद आता है द्विपृष्ठी हाइपरबोला। द्विपृष्ठी, तो द्विपृष्ठी का होता है इंग्लिश द्विपृष्ठी बोलेंगे, यानी टू सीट हाइपरबोला।
टू सीट हाइपरबोला में क्या होगा, कुछ नहीं, यहाँ पर एक और माइनस आ जाएगा, यहाँ पे एक माइनस था, एक और माइनस आ गया, यानी दो सीट हाइपरबोला हो गया, ठीक है। तो आपको समझने में कोई दिक्कत होगा नहीं। और इसका भी, उसका भी केंद्र क्या होगा, zero comma zero comma zero होगा। अब यहाँ पे क्या होगा, अब यहाँ पे ये दो अक्षों पर काल्पनिक, मतलब दो अक्षों को काल्पनिक बिंदुओं पर काटेगा, ठीक है, इमेजिनरी पॉइंट्स पर काटेगा, जो कि y और z केवल x अक्ष पर काटेगा, ठीक है। तो ये आपको लिखना होता है अगर आपसे सवाल पूछ दिया तो, ठीक है। उसके बाद आता है इलिप्सॉइड, ठीक है, दीर्घवृत्तीय परवलय, ठीक है, आपका आता है इलिप्टिकल पैराबोलाइड, ठीक है, क्या आता है, इलिप्टिकल पैराबोलाइड, दीर्घवृत्तीय परवलयज, इसको इंग्लिश में बोलते हैं इलिप्टिकल पैराबोलाइड, ठीक है। इसका जो इक्वेशन होता है कुछ ऐसे होता है। अब कहीं कहीं टू नहीं लिखा होगा तो इसका मतलब वो मत समझिएगा कि वो नहीं है, वो भी है, ठीक है। टू को इसी में मिला के, इस कांस्टेंट में मिला के कर दिया गया, क्या फायदा, क्या दिक्कत है, ठीक है। तो ये हो गया आपका इलिप्टिकल। एक होता है हाइपरबोलिक, हाइपरबोलिक पैराबोलाइड, हाइपरबोलिक मतलब अतिपरवलयिक, ठीक है, हाइपरबोलिक पैराबोलाइड, अतिपरवलयिक परवलयज, इसका जो इक्वेशन होता है बस यहाँ पे माइनस आ जाता है, two z, two z upon c, ठीक है। तो ये है आपका इक्वेशन, ठीक है, ये दो इक्वेशन आपके, ठीक है, और इन्हीं से आपका जो है यही दो इक्वेशन है, यही चलते हैं, ठीक है। अब इसके बाद आ गया आपके लिए कि कुछ समीकरण, अगर आपके सामने कुछ इक्वेशन दे दिया गया तो आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, ठीक है। तो कुछ सवाल हम लोग कर लेते हैं, क्या कर लेते हैं हम लोग, कुछ सवाल कर लेते हैं, कुछ सवाल हम लोग कर लेते हैं।
तो इतना कुछ था थ्री डी में, ठीक है, सॉरी मतलब सरफेसेज में या जो कह लीजिए चैप्टर में इतनी सारी चीज़ें थी। अब एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है, दो क्वेश्चन आपको करवाते हैं जो कभी प्रीवियस ईयर में आपके पूछे हुए हैं, बहुत लंबे समय के फिर भी हैं। अब आजकल इनसे कुछ क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, ठीक है, आ, लेकिन कर लेना जरूरी है। One four four x square plus sixty four y square minus thirty six z square minus five seven six is equal to zero. तो आपको क्या दिख रहा है, ये क्या हो सकता है, आप कर पाएंगे? तो आपको दिख रहा है एक्स वाई जेड तो है, ठीक है ना, लेकिन जेड पे माइनस है, तो क्या कर देते हैं, इसको पहले उधर भेज देते हैं। तो one four four x square plus sixty four y square minus thirty z square is equal to पाँच सौ छिहत्तर। पाँच सौ छिहत्तर से भाग दे देते हैं तो एक सौ चौवालीस एक्स स्क्वायर बटे पाँच सौ छिहत्तर चौंसठ वाई स्क्वायर बटे पाँच सौ छिहत्तर, और फिर क्या हो गया ये minus thirty six Z square बटे पाँच सौ छिहत्तर, ठीक है, और इज इक्वल टू वन हो गया क्योंकि दोनों पक्षों में भाग दे दिया, ठीक है। ये आपको बताना, आइडेंटिफाई करके ये किसका समीकरण है, इस पृष्ठ को पहचानना है। बोल रहा है कि इस, ये पृष्ठ क्या है, कौन सा किसका पृष्ठ है बताइए, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर बाई ऐसे कर सकते हैं, पाँच सौ छिहत्तर किसका स्क्वायर होता है, चौबीस का होता है, हम्म चौबीस का होता है, क्योंकि छः सौ पच्चीस पच्चीस का होता है, हाँ। तो और यहाँ पे एक सौ चौवालीस किसका होता है, बारह का स्क्वायर, ठीक है। थोड़ा आसान हो गया, वैसे यहीं पे आप काट सकते हैं, लेकिन हम ऐसे लिख दिए तो थोड़ा आपको आसान दिखेगा। ये भी हो गया चौबीस का स्क्वायर और चौंसठ किसका होता है, आठ का स्क्वायर, तो ऐसे स्क्वायर फॉर्म में लिख दिया। अब यहाँ पे जेड स्क्वायर बटे यहाँ पे फिर से ये चौबीस का स्क्वायर बटे ये किसका है, छः का square is equal to finally ये क्या बन गया, फाइनली ये बन गया एक्स स्क्वायर बटे टू का स्क्वायर, क्योंकि बारह दूनी चौबीस होता है, वाई स्क्वायर। क्या यहाँ पे स्क्वायर रूट नहीं बनेगा तो नहीं चलेगा, क्यों, रूट टू करके कर लेंगे, कोई जरूरी नहीं कि यहाँ स्क्वायर ही बनना चाहिए, कुछ भी नंबर आ जाए उसका स्क्वायर आप बना सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आठ यहाँ चौबीस हो गया तो तीन का स्क्वायर, और यहाँ पे जेड स्क्वायर बटे क्या हो गया, चार हो गया तो चार का स्क्वायर। तो ये क्या है, वन सीट हाइपरबोला है। अभी हमने देखा जेड अगर यहाँ पे देखिए तीनों अगर पॉजिटिव होता तब तो ये क्या होता, इलिप्सॉइड होता, ठीक है ना, दीर्घवृत्तज होता। लेकिन चूंकि यहाँ पे एक माइनस हो गया तो ये हो गया one sheet hyperbola, one sheet hyperboloid, ठीक है, एक्चुअली हाइपरबोला नहीं हाइपरबोलाइड, ठीक है। अगर हाइपरबोला लिखे होंगे पीछे तो आप उसको सही कर लीजिएगा, यानी एक पृष्ठीय। अब इनको ना एक बार आप सर्च करिएगा गूगल पे और इनका सरफेस देखने का, समझने का कोशिश करिएगा, ठीक है। एक बार गूगल पे सर्च करके इनका सरफेस सतहों को देख के समझने का कोशिश करिएगा, ये कैसे सतह बन रहे हैं, ठीक है, आपको दिखेगा, ठीक है, जो जैसे बता रहे हैं हम आप, तब आप हम हमसे अच्छे से रिलेट कर पाएंगे, ठीक है। तो ये हो गया वन सीट हाइपरबोला, जिसका केंद्र क्या है, इसका केंद्र है, साथ में और लिख देंगे कि केंद्र क्या है, zero comma zero comma zero है, ठीक है। एक्स अक्ष को किस बिंदु पर काटता है, two comma zero comma zero तथा minus two comma zero comma zero बिंदुओं पर काटता है, आप लिख सकते हैं। इसी तरह से वाई एक्स को, वाई एक्स को किस पर काटता है, तो zero comma three comma zero तथा किस पर, और zero comma minus three comma zero पर। और जेड अक्ष को, जेड अक्ष को क्या बोलेंगे, जेड अक्ष को काल्पनिक बिंदुओं पर, किस पर, काल्पनिक बिंदुओं पर काटता है, ठीक है, काल्पनिक बिंदुओं पर काटता है। तो ये हो गया आपका पूरा इसका डिटेल में, ठीक है, पूरा इसका डिटेल हो गया। अब एक और क्वेश्चन लेते हैं, उसको करते हैं कि पृष्ठ y square is equal to four a x की पहचान करें। तो ये तो बहुत सिंपल हो गया, ये पृष्ठ है ही नहीं, ये तो कर्व है, ठीक है। लिखा है पृष्ठ y square is equal to four x की पहचान करिए, ऐसे ही सवाल पूछेगा आपसे <laughs> मतलब कि कर्व है और कह देगा कि पृष्ठ है, आ, कैसे हो सकता है भाई, दो वेरिएबल है, कैसे इसमें जो है ये तीन है ही नहीं, कैसे हो सकता है। तो इस कर्व की पहचान कर रहा है, लेकिन कह रहा है कि, और ये पूछा भी आपसे बी टी यू पी 2011 में, इस पृष्ठ की पहचान करिए, पृष्ठ है नहीं है, कर्व है, ठीक है। और ये कर्व क्या होता है, परवलय होता है, ठीक है, आपको पता है। Y square is equal to four x क्या होता है, कर्व परवलय होता है, आपको पता है, सब बता देंगे, ठीक है। इसकी नाभि क्या है, नियता क्या है, ये सब आपको बताएं, आप यहाँ पे कर सकते हैं और पहले पढ़े भी हैं, ठीक है। तो इस क्लास को यहीं पे एंड करते हैं, ठीक है, और आपका ये चैप्टर खत्म हो जाता है। अब हम लोग पढ़ेंगे बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही important topic partial differentiation. Next class से हम लोग क्या पढ़ेंगे, पार्शियल डिफरेंशिएशन, आंशिक अवकलन, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास से में, तब तक दीजिए इजाजत, धन्यवाद।